मैं क्या कह रहा हूँ, आपको प्यार बनना है, प्यार मांगना नहीं है, you have to be love, what is love, somebody who is filled with happiness, that is love, that is the essence of love, और क्या है, मले जो सेंस of loneliness है हमारे अंदर से पूरी तरह से निकल जाए, अकेले में भी आपको उतना ही मज़ा आए, जितना आपको किसी के साथ में आ रहा है, न उस आते हैं, और जातर वो thoughts negative होते हैं, यही problem है, बट अगर आप अकेले में बैठे हो, और अंदर जो thoughts आ रहे हो, कमाल के, वो ऐसे हैं कि आपको non-stop entertainment हो रहा है, मजा आ रहा है आपको, मनों thoughts की वैसे ही अंदर यंदर हसी आ रही है, तो क्या होगा, आपको खुद के साथ में दुनिया क्या कर रही है, बाहर चीजों को इखटा कर रही है, बाहर लोगों के साथ में जुड रही है, सब कुछ बाहर कर रही है, और सोच रही है कि हमको खुशी मिलने वाली है, वहां मिली नहीं सकती, impossible, यह कोई भी person black or white नहीं होता है, black and white होता है, उसमें कुछ अच्छ बाहिया भी होती है, बुराहिया भी होती है, तो भाहर आप किसी से भी जुड़ोगे, तो वहां पर plus भी है, minus भी है, प्रब्लम क्या है, आपको minus नहीं चाहिए, सिर्फ plus चाहिए, वह भाहर हो नहीं सकता है, पर अंदर की दुनिया ऐसी है, जहां पर आपका पूरा control है I am complete, मुझे खुश होना नहीं है किसी के साथ में, मैं खुश ही हूँ, तो अब यह औरों के साथ नहीं जुड़ रहा है, समझ पा रहे हैं, पूरी दुनिया उसके साथ जुड़ रही है, एक है आप अपनी खुशी के लिए किसी के साथ में जुड़ो, तो अब आपका control उस बंदे के साथ में जुड़े रहा हो, तो क्या होगा, कैसी होगी आपके लाइफ, इसका मसलब समझते हो, पूरी दुनिया में लोगों को चाहिए क्या है, कुशी ही तो चाहिए, और क्या चाहिए, थोड़ा सा प्यार चाहिए, और क्या चाहिए, बताओ, खुद को ऐसा बन अपने अंदर की दुनिया में किसी भी चीज को इस दुनिया में इंपॉर्टेंस मत दो उतनी ही दो जितनी हैं मतलब लाइफ को लाइटली लेना शुरू करूँ हम बहुत जबना स्ट्रॉंगली कुछ अपने बिलीव्स बना लेते हैं और वहाँ पर जागर के थसे पड़े ह किसी वेसे लड़ाई जगड़े हो रहे होते हैं अगर आपने अपने अंदर माइंड में यह पकड़ लिया कि वेजिटेरियन होना ठीक है कि किसी और ने पकड़ लिया नौन वेजिटेरियन होना ठीक है तो इन दोनों की आपस में लड़ाई होगी है प्यार मवबत होगा ट्रडाई हो और आपने क्या पकड़ा अपने माईंड में अपको कुछ भी ही नहीं पकड़ा ने की है आपने का भइद नहीं रही हो जा सिसको खाना एक हाले बसमुझ गोह मुझ्या थो मुझे पॉड़ दियो सिंपल हो गया देखो क्या हुआ एक सीरेस प्रॉब्लम एक सेकेंड में खत्म हो गई मलना सीरेस से सीरेस टॉपिक भी जो दुनिया के लिए बड़े सीरेस हैं सीरेस डिसकॉशन्स हैं सीरेस लडाई जगड़ें वह आपके लिए हसी मजाक होना चाहिए अब यह जो मैं बोल अब क्या है आप ने पकड़ लिया एक अपने बिलीफ को यहां जो मेरा धर्म है यही सही है अब क्या हुआ आप बाकी सबके अगेंस्ट हो गए आपको अगेंस्ट होने की जरूत है हो गए तो मुमेंट टेकर स्काइड आप पूरी दुनिया से कट गए है इफ यह नाट ट समझ आ रही हैं कैसे पकड़ लेते हैं चीजों को ऐसा ही होना चाहिए यही होना चाहिए कि नजर है हलकी सी देखने के अगर आप थोड़ा सा नजर को अपनी चेंज कर दो हलकी सी चेंज कर दो तो वह जो सिचुएशन बहुत जादा आपको सीरियस लग रही है अपनी को बतार हैं आपको अकेले की दुनिया में जिसको आप लूलीनेस बोलते हो वहां पर आप क्या करते हो जिसकी वैजे से उस लोलीनेस से आपको डर लगता है और क्या करना चाहिए जिससे क्या पोश्में मजाए फॉर एक जांपल आपका ब्रेक अप हो गया बेट करके रो कि वो चली गई अब मेरा क्या होगा यह होगा और अब मेरा मूड बहुत खराब है अब यार अपने दोस्को फोन कर रहे हो अब बर्वाद हो गया खतम हो गया कुछ नहीं बचा जिन्दी है सारे फिलोस्फर बन जाते हैं ब्रेक अब होते हैं अब करता है क्या चाहिए ऐसे वे अराम से बैठ करके लाइट ली कैसे देखना इस सिचुएशन को यह जब मेरा अफैर नहीं था तब मैं खुश था यह दुखी था बहुत खुश था रिलेश्शिप में गया तो क्या हुआ कुछ अच्छा भी हुआ कुछ बुरा भी हुआ बुरा जाधा होता है या अच्छा जाधा होता है अगर आप अलग हुए तो इसका मतलब बुरा जाधा हो रहा था तब ही अलग हुआ है नहीं अगर सब कुछ बहुत अच्छा ही हो रहा होता तो अलग होते ही नहीं तो अब मुझे खुश होना चाहिए दुखी होना चाहि क्योंकि एक बंदा जिसने कभी आम खाया ही नहीं, आम का एक्जामपल ठीक है, हाँ चल जाएगा, गलत सोच वाले लोगों के लिए नहीं चलेगा, बट अच्छे जो लोग है उनके लिए नहीं, गलत एक्जामपल है, खोजामपल लेता हूँ, हाँ, चलो, यह ठीक है, जो बंदा कभी किसी जगे पर गया ही नहीं, तारीफ बड़ी सुनी है, कि सुजलिंड ऐसा है, वैसा है, यह है, वो है, समझ गया ना, इमाजिनेश बन जाते हैं, मूवीज में भी सब सुजलेंट देखा है, यह देखा है, जो कभी गया ही ना हूँ, तो उसके अंदर तो डिजायर रहेगा, सुजलेंट जाने का, यह डिजायर क्या है, इसकी वेसे दुख होगा, या बागी सब चलेगा, मैं ही नहीं हुआ, बा पर कुछ नहीं पड़ा है, और अब आप वापिस अपने घर पे आ गए, अब आप जाधा पीसफुल होए, यह पहले जाधा पीसफुल थे, अब तो जाधा होना चाहिए, चाहिए, एक्सपीरिंस के ऐसा भी रहा सुजलेंट में, बढ़िया रहा, बेकार रहा, वो एक अल मज़ा आता है, लाइफ में आप किसी भी सीरियस सीरियस प्राउलम को भी हसी मज़ात में उड़ा दूगे, अलके भूल के तरीके से, अब क्या गर रहे हो, अन्ने से सरी मेमरीज को नहीं पकड़ रहे हो, अच्छा हो गया, बच गया मैं इस रिलेशनिशिप से, नहीं तो जिन्दगी अब मुझे सुझे लंड में रहना पड़ता, अब मैं और जगे भी जा सकता हूँ, पुरी दुनिया घूम सकता हूँ, इतनी कंट्रीज है, वाइ नाट, फिर पूरा घूम करके, पूरी दुनिया घूम करके, फिर फाइनली डिसाइड करूंगा, कि मुझे कहा सेटल होना है, क्या पता फाइनली में डिसीजन हूँ, शिमला ही बढ़िया है, वाइ नाट, किसी के साथ में जाना ही नहीं है, वाइ नाट, किसी से जुड़ना ही नहीं है, शादी करती ही नहीं है, जबरदुस्ती करती है, क्या, क्यों करती है, किसी किताब में लिखा है, इस नाट मेंडेटरी, हो सकता है, वाई नौट, बट यह भी हो सकता है कि हाँ, कहीं पर कुछ ऐसा आपको मिले, कोई कैसी जगे मिले आपको, यार यह तो शिंबला से बट बेट रहा है, ठीक है रहा हो, ठीक है जी, समझ आ रहा है ना, यहां तक तो पकड में आ गई बात, अ अब मैं कुछ ऐसा बोलूगा, जो हो सकता, आपको समाई ना है, लेकिन बोलूगा सच, वो आप मेरी आखों में देख से ना, जूट नहीं बोल रहा है, बस उसको अपने अंदर जाने देना, you are the very source of happiness, not just for you, for this body, for all the bodies in this creation, नहीं समझ आ रहा हुआ, कोई बात नहीं, सुन वाप बड़ी जल्दी मान लेते हो INTERHow तो एक डारीव करता है चोटी मोड़ी तारीफ नहीं बड़ी करने मुझे क्या करना पड़ेगा किस गाय भहस के ओपर क्या करना पड़ेगा बताओ मुझे मुझे नर्क नहीं चाहिए अच्छा नर्क में क्या हो तर्म बता दूँगा यह ऺगो यही है बस तेरी अवकात ही यहां दो पड़ी के इंसान आप पाने जाओगे और मेरे यह साफ से चलने लग जाओगे अगर में आपको बोलता हूँ सच ग्रेंटेट नहीं मानयोगे मुझे पता है कोई नहीं मानेगा किया है कि आप भगवान हो यह बात हसम होगी नहीं मैं भगवान कैसे मैं तो गलतियों का पुतला हूँ मैं तो गलतियों की पुतली हूँ मैं तो गई गुजरी हूँ मैंने तो इतने बुले बुले काम करें मैं भगवान कैसे हो सकती हूँ मैं तो एक तुच्छ पराणी हूँ, यही सबाएगा माइन में, यह सच है, चाहे आप इस बात को जानो या ना जानो, मानो या ना मानो, आपको खुश होने के लिए किसी की भी ज़र्वत नहीं है, आप खुश हो, आप खुशी का सोर्स हो, यू आर हैपिनेस, जब भी आप दुखी होते हो, तो आप अपने आपको कुछ और समझ लेते हो, अब फिर दुखी होते हो, समझ में कमी है, हो कुछ और समझ कुछ और रखा है, यसे हो यह बोडी लेकिन अपने आपको श्रट समझ लो, अब इश fulfilद कर ने किस्ने इंड पंगी तो आप दूखी हो जाओगै इशर्ट फटी तो अब दुखी हो जाओगै शर्ट के वारे वारे में अच्छा भूले गए तो अप खुश हो जाओगै लेकिन आपका वे समझाए में शोट नहीं atau इसके बाल में को अच्छा बोलता है बुरा बोलता है आम नोट दिश्ट श्रट की बात हो रहे हैं मेरी बात नहीं हो रहा है तो आप अछिय नहीं पूरिषोरी के नाम से वहां पर जा सकते हो टीपली चीजों को समझ सकते हो, यह मैं बात करूँ पर्मनेंट सॉलूशन का, एक है टेंपरेरी सॉलूशन, आपका मूड अच्छा नहीं है, मूड अच्छा कैसे होगा, मेरे सेशन देखो, मूड अच्छा हो जाएगा, उसके बाद में क्या हो, कुछ दिर बाद फिर मूड होगा ही नहीं, यह जो सेंस अफ लोनलिनेस है आपके अंदर, इसको अगर जड़ से पूरी तरह से उखार देना है, तो वो क्या है, कि आप अकेले में भी अकेले नहीं हो, अकेले में आप खुद के साथ हो, और आप क्या हो, यह नट डिफरेंट रूम दिस क्रिएशन, आप इस युनिवर्स में नहीं हो, यह चोटा सा डॉट नहीं हो, यह पूरा पूरा युनिवर्स आप में है, पट ये देखने के लिए एक सिंपल एक नजर चाहिए, पहले जो हमारे दिमाग में जो unlimited thoughts चल रहे हैं, वो चलने कुछ देर के लिए बंद हो, हम टिक करके एक आपर बैठे और फिर देखे रियालिटी क्या है